हेलो बच्चों, कैसे हैं सारे के सारे? I Agrim Jain welcome you to your very own Umeed batch. तो तुम्हारा ये वाला जो चैप्टर है ECOSYSTEM, ECOSYSTEM वाला भी हमारा इकोलॉजी का ही चैप्टर है। दो क्वेश्चन बड़े आराम से इससे आ सकते हैं, तो इस चैप्टर को भी अच्छे से हमें देखना है। बचपन के एनवायरमेंटल साइंस की ही सारी चीज़ें इसके अंदर हैं, ठीक है। तो ECOSYSTEM वाला जो हमारा चैप्टर है इसको हम स्टार्ट करेंगे और पूरे चैप्टर को आराम से एनसीईआरटी फोकस वे में कंप्लीट करेंगे, ठीक। So let's begin the chapter. Easy chapter है, मुश्किल नहीं है। अर्थ की अगर हम बात करते हैं तो प्रीवियस चैप्टर में हमने कहा था earth is a global ecosystem. जो हमारा पूरा का पूरा ये बायोस्फीयर है, फिजिक्स या केमिस्ट्री में कभी बचपन में पढ़ते थे, एटमॉस्फेयर, हाइड्रोस्फीयर, लिथोस्फीयर मिलके एक साथ बनती है हमारी पृथ्वी। अब इसी अर्थ को आप ओपन सिस्टम बोलते हो with respect to energy. Energy का एक कांस्टेंट इनपुट चाहिए। कौन दे रहा है वो एनर्जी? सन। और ऐसा तो है नहीं कि वो जो एनर्जी सन से आई वो रिसाइकल हो रही है। हर दिन सूरज उगेगा, उसकी एनर्जी ट्रैप होगी और सारी दिनचर्या चलेगी। लेकिन अर्थ को हम बोलते हैं closed system. Closed system with respect to nutrients. Nutrients regularly input से नहीं आ रहे, इनकी रिसाइकलिंग होती रहती है। तो ओपन मतलब कांस्टेंट इनपुट चाहिए, रिसाइकलिंग हो रही है तो वो क्लोज्ड सिस्टम है। तो earth is closed with respect to nutrients. ऐसा नहीं है कि डेली कोई आके अर्थ पे फर्टिलाइजर्स की बोरी खाली करके जा रहे हैं। अर्थ के ही न्यूट्रिएंट सॉइल से प्लांट, प्लांट से एनिमल, डिकम्पोजिशन से बैक्टीरिया, बैक्टीरिया से सॉइल, ऐसे ही घूमते चले जाएंगे। पूरे के पूरे अर्थ को अगेन हम दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं। या तो वो जमीन का ECOSYSTEM है तो टेरेस्ट्रियल, अगर पानी में है तो एक्वेटिक। हवा में कोई ECOSYSTEM नहीं होता। बर्ड्स जो होंगी या तो वो बर्ड पानी में होगी या वो बर्ड लैंड पर होगी। और दोनों इकोसिस्टम्स को हम फर्दर दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं, नेचुरल एंड एंथ्रोपोजेनिक। एंथ्रोपोजेनिक मतलब मानव रचित, मैन मेड।
तो नेचुरल में मान लो एक कोई फॉरेस्ट हो सकता है, कोई भी टेरेस्ट्रियल ECOSYSTEM अगर आप देखोगे तो वो नेचुरल एक ECOSYSTEM है। लेकिन अगर मैं वहीं पे बात कर दूं एक Agricultural Land की, अगर मैं बात कर दूं एक बोटानिकल गार्डन की, किसी पार्क की, तो ये मैन मेड टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम्स हो गए। ऐसे ही कोई भी natural sea, lake, pond, ocean, ये सारे नेचुरल एक्वेटिक सिस्टम्स। एंथ्रोपोजेनिक की अगर हम बात करें तो हमें पता है फिश एक्वेरियम्स या एनिमल हस्बेंड्री में आप पढ़ते हो पिसीकल्चर, तो वो सारे हो गए एंथ्रोपोजेनिक। सारा कुछ ऐसा जो बचपन की चीज है। Agricultural लैंड्स को एग्रो ECOSYSTEM कहा जाता है। Agricultural ecosystem, they will have the least genetic diversity. आप जो एग्रीकल्चर कर रहे हो तो एग्रीकल्चर में ऐसे थोड़ी कि आपने 25-30 पौधे लगा रखे हैं। चावल की खेती कर रहे हो, चावल लगा हुआ है, गेहूँ, अ, राइस की खेती कर रहे हो, राइस लगा हुआ है। ज्यादा से ज्यादा 2 क्रॉप्स उगा लोगे एक साथ, या अगर पॉलीकल्चर है तो मैक्सिमम 4 क्रॉप्स उगाए जाएंगे एक साथ। तो जेनेटिक डाइवर्सिटी कोई खास नहीं है। मिनिमम न्यूट्रिएंट साइक्लिंग, आपने पौधे को वहां पे डिकम्पोज होने के लिए थोड़ी छोड़ा है, आप तो हार्वेस्ट करके हटा लेते हो उसे, तो वहां पे न्यूट्रिएंट साइक्लिंग भी नहीं हो रही, चीजें वापस सॉइल में नहीं जा रही। अब तुम्हारे मन में आ रहा है, पता है मुझे कि अभी आपने बोला था earth is closed with respect to nutrients, तो हम यहाँ अर्थ की बात कर रहे हैं क्या? नहीं, हम सिर्फ एक Agricultural Land की बात कर रहे हैं। सिंपल फूड चेन्स होती हैं, कोई कॉम्प्लेक्सिटीज नहीं है, कोई सेल्फ रेगुलेशन नहीं है। अमेज़न रेन फॉरेस्ट जाके ब्राजील के लोग उसको मेंटेन नहीं कर रहे, नेचर अपने आप सस्टेन करा रहा है। तो Agricultural Land में सेल्फ सस्टेनेंस नहीं होगा। एक खेत है, बस बीज डाल के छोड़ के आ गए और सोच रहे हो अच्छे सी खेती हो जाए, तो नहीं हो सकती। हाईएस्ट प्रोडक्टिविटी, तो ये तो होना ही है। आपका एग्रीकल्चर करने का सारा पर्पस ही यही था कि आपको पैसे मिले, and they are the largest man made ecosystems. Ecosystem में बहुत सारे पार्ट हैं। पहला पार्ट क्या है? Ecosystem का कंपोनेंट। तो ECOSYSTEM के कंपोनेंट में एबायोटिक चीजें होंगी और बायोटिक होंगी। एबायोटिक के अंदर प्रीवियस चैप्टर में जो लिखा था ना वही है सारा, क्लाइमैटिक, Edaphic and topographic. Climatic, edaphic, topographic are abiotic factors. और बायोटिक को अगर हम देखें तो प्रोड्यूसर्स, कंज्यूमर्स एंड डीकम्पोजर्स। इन्हीं प्रोड्यूसर्स को आप ऑटोट्रॉफ्स कह देते हो, इन्हीं को हम कन्वर्टर कह देते हैं, इन्हीं पौधों को हम ट्रांसड्यूसर कह देते हैं। कर क्या रहे हैं ये? लाइट एनर्जी को केमिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर रहे हैं, लाइट सिग्नल को केमिकल सिग्नल में चेंज कर रहे हैं। तो ऑटोट्रॉफ, कन्वर्टर, ट्रांसड्यूसर सारे नाम प्रोड्यूसर्स के लिए हैं। कंज्यूमर्स की अगर हम बात करें तो ये हैं हमारे हेटेरोट्रॉफ्स। डीकम्पोजर की अगर हम बात करें तो ये भी है हमारे हेटेरोट्रॉफ्स। और डीकम्पोजर्स को रिड्यूसर्स भी कहते हैं और डीकम्पोजर्स को ही हम सैप्रोट्रॉफ कहते हैं क्योंकि डेड और डीकेइंग पे फीड कर रहा है। कंज्यूमर की अगर हम बात करें तो we can have a primary consumer जिसको आप हर्बीवोर कहते हो। फिर we can have secondary consumers या प्राइमरी कार्निवोर्स। उसके अलावा we can have a tertiary consumer या secondary carnivore. And last we have top carnivore. Top carnivore वो है जो किसी के द्वारा खाया ही नहीं जाता। फूड चेन में they are not eaten by anyone. Herbivores जो होते हैं ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट एनिमल्स हैं इंडस्ट्री के सेंस में, कि इंडस्ट्री एनिमल्स बोलते हैं इनको। क्यों? क्योंकि यही तो है जो प्लांट के सारे बायोमास को एनिमल वर्ल्ड में लेके आते हैं। They can convert plant biomass into animal biomass. इसीलिए chicken, goat, cow, buffalo, sheep, ये सारे के सारे क्या हैं? हर्बीवोर्स हैं। ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इंडस्ट्रीज के लिए। कॉमनली तुम्हें शेर का, स्नेक का मीट नहीं मिलता, इन हर्बीवोर्स का मीट मिलेगा। ठीक है, तो प्रोड्यूसर, प्रोड्यूसर के अंदर सारे के सारे कंज्यूमर्स। तो कंज्यूमर्स में क्या क्या आ गए तुम्हारे पास?
Primary consumer, secondary consumer, tertiary consumer और फिर टॉप कार्निवोर। टॉप कार्निवोर कोई भी हो सकता है। न्यूट्रिशन कहां से स्टार्ट हो जाएगा? यहीं से। तो प्रोड्यूसर्स को आप कंसिडर करते हो एज ट्रॉफिक लेवल वन, फिर primary consumers are trophic level two. For example लिख देता हूं मैं यहां पे grasshopper. Secondary consumers are trophic level three, for example frog. Tertiary consumers are trophic level four, for example snake. और मान लेते हैं कि कोई टॉप कार्निवोर भी है, तो जो टॉप कार्निवोर है ये होगा trophic level five, for example eagle. तो अलग अलग ट्रॉफिक लेवल्स या कंज्यूमर्स के नाम आ सकते हैं। प्राइमरी कंज्यूमर क्या है हमारा? Trophic level two, trophic level three, trophic level four, trophic level five. अब मान लो फ्रॉग को खाने के लिए स्नेक एग्जिस्ट ही नहीं करता, तो फ्रॉग तुम्हारा टॉप कार्निवोर भी कहला लेगा। उस केस में तुम्हारा टॉप कार्निवोर अलग से नहीं होगा, तुम्हारा यही मेंबर टॉप कार्निवोर बन जाएगा। तो एनसीईआरटी ने ये दे रखा है डायग्राम फूड चेन का कि जो पहला ट्रॉफिक लेवल है, न्यूट्रिशन का लेवल, वो प्रोड्यूसर से स्टार्ट हो जाता है। Second trophic level is primary consumer या herbivore. Third trophic level is secondary consumer या primary carnivore. Fourth trophic level is tertiary consumer. अब यहां पे इन्होंने इसी को टॉप कार्निवोर लिख दिया है, हम सेकेंडरी कार्निवोर भी लिख सकते हैं क्योंकि इनकी फूड चेन इतनी है, plant, earthworm, sparrow and vulture, खत्म। नीचे की जो लाइन है वो डिकम्पोजर की लाइन है, ठीक है। आगे एनसीईआरटी की example, producers are first trophic level, second level is herbivore, third level is carnivore, fourth level is top carnivore, ठीक है। नेक्स्ट, ecosystem का स्ट्रक्चर। ecosystem का स्ट्रक्चर दो चीजों से एनसीईआरटी ने कहा डिटरमाइन हो रहा है। पहला स्पीशीज कंपोजिशन, पहला पार्ट है इसमें आइडेंटिफिकेशन ऑफ स्पीशीज।
आइडेंटिफिकेशन ऑफ स्पीशीज का मतलब है कितनी टाइप की स्पीशीज उस जगह एग्जिस्ट कर रही है। And second is enumeration of species. Enumerate करना मतलब काउंटिंग करना। तो it is the number of members of each species. तो पहली बात, कितनी टाइप के मेंबर और हर टाइप का कितना नंबर है, ये मिला के बनता है स्पीशीज की कंपोजिशन। और हमने कहा था जब कम्युनिटी होती है ना तो एक, एक लेयरिंग नजर आती है, उसी को बोलते हैं स्ट्रैटिफिकेशन। एक स्पेशियल, एक थ्री डी स्पेस की वर्टिकल अरेंजमेंट है, कम्युनिटी में दिखती है, रेन फॉरेस्ट में बहुत अच्छे से दिखती है, and it will be absent in new water body, desert and deep sea, उनमें नहीं दिखती। दिख रहा है यहाँ पे स्ट्रैटिफिकेशन। कुछ पौधे हैं जो बिल्कुल लोअर लेवल पे हैं, कुछ की रफ हाइट 10 मीटर्स की, फिर एक लेयर ऑफ प्लांट 20 मीटर्स, फिर एक लेयर 30 मीटर्स, तो अलग अलग लेयर नजर आ रही है। अब दिख रहा है अलग अलग लेयर ऑक्यूपाई कर रहे हैं, तो एक स्पीशीज एक लेयर तक, दूसरी स्पीशीज दूसरी लेयर तक, तीसरी स्पीशीज एक और लेयर, चौथी स्पीशीज अलग लेयर, तो स्पीशीज बाय स्पीशीज लेयरिंग नजर आ रही है। सेम चीज हमने वाटर बॉडी में पढ़ी थी। क्या पढ़ा था वाटर बॉडी के लिए? कि ऊपर ऊपर ग्रीन एल्गी, फिर ब्राउन एल्गी, फिर रेड एल्गी, तो ये भी स्ट्रैटिफिकेशन था। फिर Ecosystem Function में हमने कहा चार चीजें हैं, प्रोडक्टिविटी, डीकम्पोजिशन, एनर्जी फ्लो और न्यूट्रिएंट साइक्लिंग। इन्हीं को एक एक करके देखेंगे। सबसे पहला फंक्शन इज प्रोडक्टिविटी, कितना प्रोडक्शन हो रहा है। तो it is the rate of biomass या ऑर्गेनिक मैटर बोलते हैं, per unit area per unit time. Per unit area per unit time कितना खाना बन रहा है, उसे हम बोलते हैं प्रोडक्टिविटी। दो यूनिट्स दिए एनसीईआरटी ने इसकी, gram per metre square per year and kilo calorie per metre square per year. Calories में बात करेंगे तो एनर्जी के टर्म में, ग्राम्स में बात कर रहे हैं तो मास के टर्म्स में।
अब हमें पता है खाना बनाने की कैपेसिटी सिर्फ और सिर्फ किसके पास है? प्लांट्स के पास। प्लांट्स के अलावा और कोई थोड़े अपने आप खाना बना रहा है, बना रहा है? बैक्टीरिया वगैरह बनाते हैं, बट बैक्टीरिया से हमारा पूरा सिस्टम थोड़ी सस्टेन हो रहा है। हमारे पास तो मेजोरिटी में प्लांट्स काम कर रहे हैं। तो प्राइमरी प्रोडक्टिविटी, प्राइमरी मतलब पहले, तो it is the rate of biomass formation by producers. सबसे पहले प्लांट्स खाना बना रहे हैं, कितना बना रहे हैं इस प्राइमरी प्रोडक्टिविटी। जो टोटल बनाएंगे वो है ग्रॉस प्राइमरी प्रोडक्टिविटी, और जो बच जाएगा आफ्टर देयर ओन कंजम्पशन वो कहलाता है नेट प्राइमरी प्रोडक्टिविटी। मम्मी किचन में जब रोटी सेकती है तो अपने लिए भी तो रोटी सेक रही है। तो प्लांट ने जो टोटल फोटोसिंथेसिस करी है, amount of biomass synthesized by plant, primary productivity में ही जो प्लांट ने जस्ट अभी बनाया है टोटल, वो ग्रॉस है। It is the rate of production of organic matter by photosynthesis. अब मम्मी ने 20 रोटी सेकी, अब 4 मम्मी की हैं, तो 4 जो है वो मम्मी के लिए काउंट होंगी। तुम्हारे लिए, पापा मम्मी भाई बहन के लिए क्या बची? 20 माइनस 4, 16 रोटी बाकी सबके लिए। तो 16 है वो जो नेट क्वांटिटी है जो तुम्हारे पास आएगी। तो gross primary productivity minus respiratory loss, GPP minus R. पौधे ने 10 ग्राम शुगर बनाई, अब उस 10 ग्राम में से 2 ग्राम खुद अपने मेटाबॉलिज्म के लिए रख रहा है, बाकी 8 ग्राम्स को ट्रांसपोर्ट के लिए भेज रहा है। तो जो भेजता है ना वो आगे, जो हेटेरोट्रॉफ्स के लिए अवेलेबल है, वो कहलाती है नेट प्राइमरी प्रोडक्टिविटी। पौधे ने फोटोसिंथेसिस करके 10 ग्राम शुगर बनाई, वो ग्रॉस, 2 ग्राम अपने मेंटेनेंस के लिए रख रही वो रेस्पिरेटरी लॉस, 8 ग्राम जो बच गई है वो है नेट प्राइमरी प्रोडक्टिविटी। ठीक है, तो ये हो गया। सेकेंडरी प्रोडक्टिविटी क्या है भाई? हमने प्लांट खाया, अब प्लांट को डाइजेस्ट करके आपके बॉडी कुछ नया मटेरियल बनाएगी उससे, तो rate of formation of new organic matter by consumer, consumer जो नया बायोमास बना रहे हैं वो कहलाती है सेकेंडरी प्रोडक्टिविटी। ठीक है, प्राइमरी प्लांट वाली, सेकेंडरी कंज्यूमर वाली। प्लांट ने जो टोटल बनाया वो ग्रॉस, और जो बच गया है वो नेट। नेट हमेशा किसके लिए बोलते हैं? जो बच जाए।
एनसीईआरटी का डेटा है ये। Annual NPP of whole biosphere is 170 billion tons of dry weight. Dry weight मतलब मॉइस्चर हटाने के बाद। तो जो नेट प्राइमरी प्रोडक्टिविटी, ग्रॉस नहीं है, नेट प्रोडक्टिविटी है पूरे बायोस्फीयर की, एक्वेटिक प्लस टेरेस्ट्रियल। आगे दिया है 70% ऑफ द सरफेस क्या है हमारा, ओशंस है, लेकिन प्रोडक्टिविटी खाली 55 बिलियन टन्स है और लैंड की प्रोडक्टिविटी 115 बिलियन टन्स, क्योंकि लैंड पे जो पौधे हैं वो बहुत बड़े पौधे हैं, वो एक बार में जितना फोटोसिंथेसिस करेंगे शायद छोटा एल्गी अपनी जिंदगी भर में ना कर पाए, इसीलिए लैंड की प्रोडक्टिविटी ज़्यादा है। इसके अलावा एक इंटरेस्टिंग फैक्ट, एक हेक्टेयर हेल्दी फॉरेस्ट, एक हेक्टेयर हेल्दी फॉरेस्ट पूरे साल में 30,000 केजी या 30 टन्स केजी एब्जॉर्ब करता है और 10 टन ऑक्सीजन रिलीज करता है। एक, एक हेक्टेयर का हेल्दी फॉरेस्ट इतना काम करता है। फिर प्रोडक्टिविटी हो गई, खाना पीना बना। अब प्लांट्स के पास नेक्स्ट चीज क्या है, सॉइल से नरिशमेंट लेना। तो हमने कहा था सॉइल से नरिशमेंट वो कब ले पाएगा, जब डीकम्पोजर्स अच्छे से काम करेंगे। तो जो भी डेड प्लांट का रिमेन है, एनिमल का डेड रिमेन है, including faecal matter, is known as detritus. कोई भी मटेरियल ऑर्गेनिक सोर्स से जो डिकम्पोजिशन के लिए पड़ा हुआ है वो डेट्राइटस कहलाता है। डिकम्पोजिशन की डेफिनेशन, कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक मैटर से इनऑर्गेनिक सब्सटेंस बनने होते हैं, इसको आप बोलते हो डीकम्पोजिशन। जस्ट अ मिनट। तो ऑर्गेनिक से इनऑर्गेनिक बनना is decomposition. Oxygen requiring process है, एरोबिक प्रोसेस है। अगर आपके डेट्राइटस में लिग्निन और काइटिन ज्यादा हैं, लिग्निन काइटिन बहुत कॉम्प्लेक्स पॉलीमर्स हैं, इजीली डिग्रेड नहीं होते, तो अगर आपके डेट्राइटस, आपके उस डेड डीकेइंग मटेरियल में लिग्निन काइटिन ज्यादा है तो डेट्राइटस स्लोली डिकम्पोज होता है।
और अगर डेट्राइटस का जल्दी जल्दी डिकम्पोजिशन हो रहा है, मतलब it is rich in nitrogen and carbohydrates, तब वो नाइट्रोजन और कार्बोहाइड्रेट में रिच होगा। फिर टेम्परेचर और सॉइल मॉइस्चर के लिए लिखा है मोस्ट इंपॉर्टेंट क्लाइमेटिक फैक्टर्स हैं। तो ये सिंपल डायरेक्ट क्वेश्चन आ सकता है, dash and dash are most important climatic factors. तो temperature and soil moisture, warm and moist, it will favour decomposition. कोई भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म है तो वार्म और मॉइस्ट कंडीशन में सबसे अच्छा ग्रो होता है। अगर टेम्परेचर कम होता जा रहा है, एन एरोबिक कंडीशन होती जा रही है, it will inhibit decomposition. Oxygen requiring process है तो एन एरोबायोसिस मतलब anaerobic condition, low temperature inhibit करेंगी डिकम्पोजिशन को। फिर क्या-क्या स्टेप्स हैं? फ्रैगमेंटेशन, लीचिंग, कैटाबॉलिज्म। कैटाबॉलिज्म के ही अंदर दो चीजें आती हैं, ह्यूमिफिकेशन और मिनरलाइजेशन। एनसीईआरटी ने क्या लिख के दिया? एनसीईआरटी ने कहा है कि उस डेड और डीकेइंग मटेरियल पर ये सारी स्टेप्स साइमल्टेनियस हैं, एक साथ ये सारी चीजें स्टार्ट हो जाती हैं। सबसे पहले आते हैं डेट्राइटिवोर, अर्थवॉर्म्स हो सकते हैं, टर्माइट दीमक हो सकती है। ये सबसे पहले डेट्राइटस को स्मॉल पार्टिकल में ब्रेक करते हैं। जैसे आप खाना खाते हो तो मुंह में खाने को ब्रेक किया जाता है, वैसे ही डेट्राइटिवोर भी खाने को ब्रेक करते हैं। तो इस प्रोसेस को ही कहा गया है फ्रैगमेंटेशन। क्या कहा गया? फ्रैगमेंटेशन। फिर जैसे आपके माउथ में जब आप खाना खाते हो तो पार्शियल डाइजेशन स्टार्ट हो जाता है सलाइवरी अमाइलेज से, ऐसे ही जब फ्रैगमेंटेशन चलती है तो कुछ इनऑर्गेनिक न्यूट्रिएंट्स रिलीज होते हैं, तो वो water soluble inorganic nutrients they go down into the soil horizon, वो सॉइल की डीपर लेयर्स में चले जाते हैं और प्लांट के लिए अनअवेलेबल हो जाते हैं, क्योंकि उतनी डेप्थ पे प्लांट की रूट नहीं जा रही। तो पहले बड़े टुकड़े से छोटे टुकड़े होना फ्रैगमेंटेशन, फिर फ्रैगमेंटेशन के टाइम पे जो इनऑर्गेनिक न्यूट्रिएंट निकले वो पानी के साथ घुल के नीचे जा रहे हैं, वो है leaching. And last is Your bacterial and fungal enzymes वो डेट्राइटस को और छोटे-छोटे पार्ट में चेंज कर देंगे, तो उसे कहा जाता है catabolism. Detritus will break down into simpler inorganic substances. This is known as catabolism. Catabolism में दो चीजें हैं, ह्यूमिफिकेशन, मिनरलाइजेशन। ह्यूमिफिकेशन क्या है? It is the formation of humus. Humus क्या है? डार्क अमॉर्फस सब्सटेंस, रेजिस्टेंट है माइक्रोबियल एक्शन के लिए, बहुत स्लो रेट पे डिकम्पोजिशन होती है, कोलॉइडल है, मिट्टी में सारे न्यूट्रिएंट्स फैले हुए हैं, न्यूट्रिएंट्स के रिजर्वॉयर का काम करता है, बहुत हाई वाटर होल्डिंग कैपेसिटी है, तो बहुत एक अच्छी सी इंटरमीडिएट सी चीज बन रही है। एंड लास्ट, ह्यूमस जब पूरा डिकम्पोज होगा तो सारे के सारे इनऑर्गेनिक न्यूट्रिएंट्स रिलीज होंगे, उसी को बोल रहे हैं मिनरलाइजेशन। तो बड़े टुकड़े से छोटा टुकड़ा होना फ्रैगमेंटेशन, फ्रैगमेंटेशन में भी मिनरल्स, इनऑर्गेनिक मिनरल का रिलीज होना मिनरलाइजेशन, मिनरल का सीप डाउन होना लीचिंग, ह्यूमस का बनना ह्यूमिफिकेशन, और जो ब्रेकडाउन होता जा रहा है सिंपल कंपाउंड्स में वो है कैटाबॉलिज्म। फिर खाना बना, चीजें मर रही हैं, तो इस बीच में चल क्या रहा है? खाने का ट्रांसफर, एनर्जी का फ्लो चल रहा है। तो फंक्शंस में ही नेक्स्ट चीज आती है energy flow. Deep sea hydrothermal vent में लाइट ही नहीं होती, उनको छोड़ के पूरे पृथ्वी पर एनर्जी का एकलौता सोर्स है सन। जो हमारे डीप सी हाइड्रोथर्मल वेंट्स हैं, इनमें हमने कहा था आपको थर्मो एसिडोफाइल्स मिलते हैं जो है कीमो ऑटोट्रॉफ्स, सल्फर बैक्टीरिया वगैरह मिलते हैं जो है कीमो ऑटोट्रॉफ्स। सन से जो भी रेडिएशन आ रही है उसका 50% से भी कम पार है। पार बहुत बार पढ़ चुके हैं हम, photosynthetically active radiation is PAR.
Two to ten percent of this power is gross primary productivity. Sun से मान लो जो भी एनर्जी आई उसका फिफ्टी परसेंट से कम ही प्लांट के लिए यूटिलाइजेबल है, बाकी फिफ्टी परसेंट यूटिलाइज हो भी नहीं रहा। उस फिफ्टी का प्लांट असली में कितना यूज कर पा रहा है? दो से दस परसेंट। और उसी पार का वन पॉइंट सिक्स से एट परसेंट है जो एनपीपी के फॉर्म में स्टोर हो पाता है। एनर्जी फ्लो में क्या चलता है? Food chain, eating and being eaten. जितना भी लिविंग बायोमास है उसे स्टैंडिंग क्रॉप कहते हैं, और जितना भी नॉन लिविंग न्यूट्रिएंट है उसे स्टैंडिंग स्टेट या इसे ही स्टैंडिंग क्वालिटी कहते हैं। ठीक है, वापस इस पे ध्यान दो। सन से जो रेडिएशन आ रहा है पचास परसेंट काम का है, पचास परसेंट नहीं है। जो काम का है उसका टोटल दो से दस परसेंट की वैल्यू जीपीपी बन पाती है, उस पार का जो भी वैल्यू है उसका वन पॉइंट सिक्स एट परसेंट एनपीपी बन जाती है। तो दो से वन पॉइंट सिक्स हो रहा है, जीरो पॉइंट फोर का डिफरेंस। टेन से एट हो रहा है टू परसेंट, तो जीरो पॉइंट फोर से two percent are respiratory losses. दो परसेंट एनर्जी रेस्पिरेटरी लॉस में खर्च हो सकती है। ग्रेजिंग फूड चेन जो है, it begins with producer, it is the main channel for energy flow in aquatic ecosystems. Aquatic ecosystem में पौधे डीकम्पोजिशन के भरोसे पर नहीं बैठे हुए हैं। डीकम्पोजिशन तो नीचे बेंथिक एरिया पे चल रहा होगा, एल्गी एकदम ऊपर ऊपर की तरफ है, तो एल्गी वगैरह वहां पे डिपेंड नहीं करते डीकम्पोजिशन पे। एनिमल्स का सारा फीकल मैटर उसी पानी में घूम रहा है, वो डायरेक्टली उस फीकल मैटर से इनऑर्गेनिक न्यूट्रिएंट लेके अपनी फूड चेन स्टार्ट कर लेंगे। डेट्राइटस फूड चेन जो है, it begins with dead and decaying material. Detritus से शुरू होता है। This is the main channel of energy flow For land या टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम्स। अगर तुम्हारी लैंड में डिकम्पोजिशन अच्छे से नहीं चलेगी, अगर उस लैंड का डेट्राइटस फूड चेन खराब है, तो वहां का ग्रेजिंग फूड चेन ऑटोमेटिकली खराब हो जाएगा। तो टेरेस्ट्रियल ECOSYSTEM में आप डिकम्पोजिशन या डीएफसी के भरोसे पर हो। Detritus food chain DFC, grazing food chain is GFC. पानी में वो डिकम्पोजिशन के भरोसे नहीं बैठे, वो डायरेक्टली पानी में जो भी न्यूट्रिएंट्स अवेलेबल है उसको लेंगे। Parasitic food chain is just auxiliary, इसका कोई अलग से मेजर फूड चेन नहीं है, ठीक है। तो ये फूड चेन की कहानी। फिर बचपन से हमें पढ़ाया जाता है टेन परसेंट का लॉ। टेन परसेंट लॉ लिंडमैन नाम के साइंटिस्ट ने दिया था, और ये क्या कहता है? Number of trophic level in GFC, grazing food chain, normal food chain में नंबर ऑफ ट्रॉफिक लेवल्स जो हैं वो तीन से पांच होते हैं। क्यों? टेन परसेंट लॉ की वजह से। Only ten percent of energy is transferred to each trophic level. और एक मिस्टेक है जो बच्चे कर लेते हैं, तुम मत करना। सन से प्लांट्स पे वन परसेंट एनर्जी आ रही है, प्लांट से फिर आगे सबको टेन टेन परसेंट एनर्जी जाएगी। तो ऑर्गेनिज्म जितने ऊपर के लेवल का है उसको उतनी ज्यादा एनर्जी चाहिए, लेकिन टेन परसेंट तो हर बार कम होता चला जा रहा है। रेस्पिरेटरी लॉसेस देखे तो प्रोड्यूसर्स का ट्वेंटी परसेंट, हर्बीवोर का थर्टी, कार्निवोर का सिक्सटी। सौ ग्राम शुगर खाई है, सिक्सटी ग्राम शुगर तो खुद के मेटाबॉलिज्म में ही चली गई, फोर्टी ग्राम ही स्टोर कर पाए। तो रेस्पिरेटरी लॉसेस भी बढ़ते जा रहे हैं और जो एनर्जी पहुंच रही है वो कम होती जा रही है। तो नेचर ने फूड चेन्स को तीन से पांच ट्रॉफिक लेवल पे रिस्ट्रिक्टेड रखा है। लेकिन नेचर में क्या मिलेगा? बहुत सारी फूड चेन कनेक्टेड होंगी, तो इसलिए नेचर में क्या बन जाता है? Food web.
क्या लिखा है एनसीईआरटी ने? A given species may occupy more than one trophic level. वो जो चिड़िया है अगर वो अर्थवॉर्म को खा रही है तो वो डीएफसी का पार्ट है। अगर वही चिड़िया नॉर्मल किसी कैटरपिलर को खा रही है तो वो जीएफसी का पार्ट है। फॉर एग्जाम्पल एक स्पैरो प्राइमरी कंज्यूमर है अगर सीड को खा रही है, वही स्पैरो सेकेंडरी कंज्यूमर है अगर वो इंसेक्ट्स को खा रही है। तो मल्टीपल फूड चेन कनेक्ट होके फूड वेब बन जाते हैं और एक ही ऑर्गेनिज्म मल्टीपल ट्रॉफिक लेवल को बिलोंग कर सकता है। जब हम इनके नंबर्स डालते हैं प्रोड्यूसर के, कंज्यूमर्स के, तो आपको मिलते हैं इकोलॉजिकल पिरामिड्स। एल्टन नाम के साइंटिस्ट ने दिया था, तो इन्हीं को एल्टोनियन पिरामिड्स भी कहते हैं। पहला पिरामिड ऑफ नंबर, फिर पिरामिड ऑफ बायोमास, फिर pyramid of energy. Pyramid of number जो दिया है ये एनसीईआरटी का ही एग्जाम्पल है, ग्रासलैंड का एग्जाम्पल है और साफ साफ दिख रहा है अपराइट पिरामिड बना हुआ है। प्रोड्यूसर्स ऑलमोस्ट सिक्स मिलियन के आसपास हैं, primary consumer seven lakh, secondary consumer three point five lakh, tertiary consumer are just three. तो ये तो कुछ अलग हो गया। तो नंबर कम होता जा रहा है, इसीलिए ट्रॉफिक लेवल्स चेंज हो रहे हैं और अपराइट पिरामिड ऑफ नंबर। फिर एनसीईआरटी में देखो, एनसीईआरटी ने कहा है if you were to count the number of insect feeding on a big tree तो आपको क्या मिलेगा। एक पेड़ है, इस एक पेड़ पे हजारों इंसेक्ट होंगे और इन इंसेक्ट्स को खाने के लिए मान लेते हैं वहां पे खाली पचास चिड़िया है, तो आपको शेप क्या मिला? स्पिंडल या अर्न शेप। और दूसरा एग्जाम्पल क्या दिया है इन्होंने, एक पेड़ है उस पे पचास चिड़िया हैं और हर चिड़िया पे बहुत सारे पैरासाइट्स हैं।
तो पिरामिड कैसा हो गया मेरा? अपराइट। कब? अगर मैं पैरासिटिक फूड चेन ले लूं। अगर मैं नॉर्मल प्रेडेटरी फूड चेन लूं तो स्पिंडल शेप भी मिल सकता है। फिर बायोमास टेरेस्ट्रियल में, चाहे वो फॉरेस्ट, फॉरेस्ट के लिए यहां लिख दे रहा हूं मैं, जो फॉरेस्ट इकोसिस्टम्स हैं उनमें स्पिंडल शेप है। लेकिन यहां पर जो टेरेस्ट्रियल है, अब जो आप टेरेस्ट्रियल की बात कर रहे हो उसमें फॉरेस्ट, ग्रासलैंड सब एक साथ आ जाएंगे। तो प्रोड्यूसर सबसे ज्यादा, उससे कम प्राइमरी कंज्यूमर, फिर सेकेंडरी कंज्यूमर, फिर टॉप कार्निवोर। क्या देख रहे हैं हम उसका? बायोमास, नंबर नहीं देख रहे, वेट देख रहे हैं। तो धीरे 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 वेट कम होता जाएगा। और एक्वेटिक में क्या दिख रहा है? Inverted pyramid. इन्वर्टेड क्यों? जू प्लैंक्टन्स की लाइफ साइकिल और क्वांटिटी फाइटोप्लैंक्टन से ज्यादा है, तो रिलेटिवली फाइटोप्लैंक्टन्स का मास कम और जू प्लैंक्टन का मास ज्यादा। पिरामिड ऑफ एनर्जी को अगर हम देखें तो विदाउट एक्सेप्शन ऑलवेज अपराइट। और अब ध्यान दो, सन के पास क्या है? One, ten, hundred, thousand, ten thousand, hundred thousand, million. One million joule है सनलाइट की। यहां से यहां क्या गया? सिर्फ वन परसेंट। एनसीईआरटी की स्टेटमेंट है, प्राइमरी प्रोड्यूसर में एक परसेंट ही है जो एनपीपी में चेंज होता है। NPP was the available biomass for next trophic level. अब, अब जो नेक्स्ट ट्रांसफर हो रहे हैं ये सारे टेन टेन परसेंट ट्रांसफर हो रहे हैं। ये हमेशा अपराइट होगा, कभी कोई और शेप नहीं दिखा सकता। हमें पता है एनर्जी का फ्लो कैसा होता है हमेशा, सन से जो एनर्जी निकल गई वो वापस सन के पास थोड़ी जा रही है। फिर न्यूट्रिएंट साइक्लिंग, कैसे न्यूट्रिएंट्स की साइक्लिंग होती है। So the movement of nutrient through components of ecosystem is called nutrient cycling. Ecosystem component biotic, abiotic कुछ भी हो सकता है। सॉइल एबायोटिक है, पानी एबायोटिक है, एटमॉस्फेयर एबायोटिक है। इन साइकिल्स को हम बोलते हैं bio geochemical cycle. Bio for living, geo for rocks, air, water, कुछ भी। दो टाइप है, क्या क्या, गैशियस और सेडिमेंट्री। गैशियस मतलब मैक्सिमम टाइम या जो मेन उसका रिजर्व है वो एटमॉस्फेयर या हाइड्रो, हवा या पानी होगा। और अगर पत्थर और चट्टानों में से वो आयन्स आ रहा है तो वो सेडिमेंट्री साइकिल होगा। तो एटमॉस्फेयर या हाइड्रोस्फेयर है रिजर्व वाला पूल, तो गैशियस साइकिल। लिथोस्फेयर या रॉक मिनरल्स हैं तो सेडिमेंट्री साइकिल। गैशियस में you have non mineral elements, sedimentary में you have mineral element, example phosphorus, sulphur, और इधर carbon, oxygen, nitrogen, water cycles. Carbon cycle पूरी याद नहीं रखनी पड़ी, याद रखनी है कि कार्बन 49% ड्राई वेट होता है। मतलब 100 ग्राम धनिया है मार्केट में तुलवा के लाए हो तो वो 100 ग्राम फ्रेश वेट था, तुमने उस 100 ग्राम को अच्छे से सुखा लिया, हमने कहा खाली 20 ग्राम्स, क्या बचा तुम्हारे पास? पाउडर, ठीक है। उस 20 ग्राम का 49 को राउंड ऑफ कर लो 50 पे, उस 20 ग्राम का 50 मतलब 10 ग्राम रफली प्योर कार्बन निकल के आएगा। 71% कार्बन ओशंस में डिसॉल्व होता है और एनुअली 4 इंटू टेन की पावर 13 के जी ऑफ कार्बन हर साल फोटोसिंथेसिस से फिक्स हो रहा है। इसी फिक्सिंग की वजह से हमारे पास एक लार्ज 170 बिलियन टन्स की एनपीपी क्रिएट हो रही थी। फॉस्फोरस साइकिल में रॉक्स की वेदरिंग होती है, डिसॉल्व फॉस्फेट सॉइल में आता है, प्लांट का रूट माइकोराइजा की मदद से उसे अपटेक करता है। हर्बीवोर और एनिमल्स को भी ये चीज चाहिए ऑब्वियसली, डीएनए, आरएनए और एटीपी बनाने के लिए फॉस्फोरस ही चाहिए। Waste product and dead organisms, उनमें फॉस्फेट सॉल्युबलाइजिंग बैक्टीरिया काम करता है।
जब हम सांस छोड़ते हैं तो कार्बन रिलीज होती है, लेकिन हमारे बॉडी का फॉस्फोरस एटमॉस्फेयर में वापस रिलीज नहीं होता है। बहुत इंपॉर्टेंट डायग्राम है एनसीईआरटी का, याद रखना। सबसे पहले हुई वेदरिंग, तो सॉइल में सारा फॉस्फेट आया। अब कुछ लीचिंग से वापस नीचे की लेयर में चला जाएगा और कुछ अपटेक हो जाएगा प्लांट से। प्लांट से वो डिकम्पोजन में जाएगा, प्लांट खुद मरेगा, तो हर चीज बन जाएगी डेट्राइटस। फिर डिकम्पोजिशन से सब कुछ वापस सॉइल में। तो एज इट इज ये डायग्राम आ जाता है, फिल इन द ब्लैंक्स आ जाता है। Ecosystem services, नेचर से जो भी चीजें फ्री की मिल रही हैं सब ecosystem services है। हेल्दी एयर, हेल्दी वाटर मिलता है, ड्रॉट से मिटिगेशन, बचाव मिलता है, साइक्लिंग न्यूट्रिएंट, फर्टाइल सॉइल बनाना, वाइल्ड लाइफ को हैबिटेट देना, natural biodiversity, pollination, carbon storage का site, aesthetic culture and spiritual values, सारी की सारी। नॉर्मल का भी जाना, गुलाब का एक एक फूल पच्चीस तीस रुपये चालीस रुपये में मिलता है, वैलेंटाइंस वाले दिन तो सौ सौ रुपये का बिकता है। वहीं अगर तुम्हारे घर में बहुत अच्छा सा गुलाब का पौधा है तो तुम्हारे लिए तो वो एक रुपये का भी नहीं पड़ेगा। अब सोचो नेचर ऐसे हर चीज़ के पैसे लेने लग जाए तो। तो ecosystem से मिलने वाली सारे benefits are ecosystem services. Robert Costanza नाम के साइंटिस्ट ने सारे इको सर्विसेज की एक प्राइसिंग करी और देखा कि एक साल का खर्चा यूएस 33 ट्रिलियन डॉलर्स है। अभी कोविड के टाइम पे कितनी ऑक्सीजन की जरूरत पड़ी थी लोगों को, तो ऑक्सीजन सिलेंडर कितने महंगे महंगे बिक रहे थे, कई जगह तो दुबई वगैरह से एक्सपोर्ट हो रहे थे। कितना कॉस्टली होगा सोचो वो एक ऑक्सीजन सिलेंडर जो नॉर्मल पंद्रह सौ दो हज़ार में मिलता है, वो लाखों में बिक रहे थे। क्यों? नेचर की सर्विस फ्री थी ना, जैसी दिक्कत पड़ी पैसे निकल गए। सारी की सारी ecosystem services के अंदर सबसे ज़्यादा टाइम और सबसे ज़्यादा पैसा सॉइल फॉर्मेशन में जाता है। टोटल कॉस्ट का ब्रेकअप दिया हुआ है। इसके अलावा रिक्रिएशन, मन बहलाने के लिए शिमला मनाली जाते घूमने, न्यूट्रिएंट्स की साइकिलिंग दस परसेंट से कम की कॉस्ट लेते हैं दोनों अपना अपना। क्लाइमेट का regulation, habitat for wild life छः परसेंट ईच।
तो 50, 10 और 10, 20, 6 और 6, 12, ऑलमोस्ट 82% खर्चा इन पांच चीजों में है, बाकी खर्चा बाकी की चीजों में है। फिर टॉपिक का लास्ट सेशन जो दिया हुआ है एनसीईआरटी ने, Ecological Succession, क्या क्या कीवर्ड्स हैं, ग्रेजुअल और प्रिडिक्टेबल चेंज है। आप पता लगा सकते हो, अच्छा इसके बाद ये आएगा, इसके बाद ये आएगा, इसके बाद ये आएगा, आएगा ही आएगा। ऑर्डरली और सीक्वेंशियल है, एक फिक्स ऑर्डर एक फिक्स सीक्वेंस में होता है। कैसा? Parallel with the change in the environment. जैसे जैसे आसपास का एनवायरनमेंट चेंज होता जाएगा वैसे वैसे डाइवर्सिटी चेंज होती जाएगी। सक्सेशन के इस टाइम पे कुछ स्पीशीज नए एरिया में आके कॉलोनी बनाती हैं, उनकी पॉपुलेशन इंक्रीज हो जाएगी, where as the older population में डिक्लाइन और डिसअपेयर हो सकता है, पूरे जड़ से ही खत्म हो जाए। जो भी स्पीशीज बिल्कुल फ्रेश एरिया में आती है, बैरन एरिया में आती है, उन्हीं को कहा जाता है पाइनियर स्पीशीज। टेरेस्ट्रियल हैबिटेट में लाइकन्स, एक्वेटिक हैबिटेट्स में फाइटोप्लैंक्टन्स। जैसे जैसे चेंज होता जाएगा, कुछ टाइम बाद एक ऐसी कम्युनिटी बनेगी जो नेचर के साथ इक्विलिब्रियम पे आ जाएगी, ना नेचर में चेंज आएगा ना उसमें, तो उसी को बोल दिया जाएगा climax community. Climax of the movie क्या होता है? मूवी का एंड, ठीक है। पहला वाला पायनियर, लास्ट वाला क्लाइमैक्स। अब पहले और लास्ट के बीच में जो भी होगा, जो भी इंडिविजुअल मेंबर बीच में है, उसको ट्रांजिशनल या सीरल कम्युनिटी कहते हैं, एंड सबको एक साथ सीयर कहते हैं। Pioneer plus intermediate plus climax, all of them are known as a sere. Primary succession बिल्कुल पहली बार होता है, बिल्कुल न्यू स्पेस में, बहुत टाइम लेता है, सेंचुरीज की सेंचुरीज निकल सकती हैं प्राइमरी सक्सेशन में, क्योंकि सॉइल फॉर्मेशन नहीं हो रखा।
तो soil formation needs time. Volcano से लावा निकला, लावा ठंड के जम गया, न्यूली कूल्ड लावा पे जो लाइफ फॉर्म्स आएंगी वो प्राइमरी सक्सेशन। कहीं पे एस्टेरॉयड आके टकराया और उसने 25 फुट गहरा गड्ढा कर दिया, अब वहां पे बारिश हुई, पानी इकट्ठा हो गया, अब वहां पे जो सक्सेशन चलेगी वो भी कहलाएगी primary succession. Secondary succession occurs in an area which has lost its biodiversity, किसी भी रीजन से हुआ हो, कंपैरेटिवली फास्टर है क्योंकि यहाँ पे सॉइल बन चुकी थी। कोई फार्मलैंड था उसे अब फार्मर छोड़ के चला गया है, कोई लैंड एरिया था उसमें फ्लडिंग आ चुकी है। तो बिल्कुल पहली बार वो प्राइमरी, उसके बाद सेकंड, थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ, जितनी बार वो सब सेकेंडरी। अगर टेरेस्ट्रियल हैबिटेट में सक्सेशन हो रही है तो उसे ज़ेराक सक्सेशन कहेंगे। अगर हैबिटेट एक्वेटिक है तो वो कहलाएगा हाइड्रार्क सक्सेशन। टेरेस्ट्रियल हैबिटेट धीरे धीरे नॉर्मल कंडीशन पे आएगी, जिसे हम कहते हैं मीजिक, और ये भी नॉर्मल कंडीशन पे आएगी मीजिक। मीजिक पे क्लाइमैक्स हमेशा फॉरेस्ट होगा। ज़ेराक सक्सेशन को हम बोलते हैं जीरिक कंडीशन। हाइड्रार्क सक्सेशन के लिए हम लगाते हैं हाइड्रिक। तो एक्सट्रीम ड्राई से नॉर्मल हो रहा है, एक्सट्रीम वाटर से नॉर्मल हो रहा है, तो हाइड्रार्क एंड ज़ेराक सक्सेशंस। ठीक है, ज़ेरार्क सक्सेशन में आपका पायनियर हमेशा लाइकन होगा। लाइकन के बाद फिर मॉस आएंगे, फिर एनुअल ग्रासेस, फिर पेरेनियल ग्रासेस, फिर श्रब्स। इन्हीं सबको एक साथ कहा जाता है सीरल कम्युनिटी। और फॉरेस्ट सबसे लास्ट में डेवलप होगा। तो pioneer plus seral plus climax, entire sequence is known as xerosere. Dry habitat में हो रहा है। पानी में सबसे पहले आएंगे फाइटोप्लैंक्टन्स, फिर सबमर्ज्ड, रूटेड सबमर्ज्ड, इनके पास रूट है लेकिन पानी के अंदर सबमर्ज्ड है। फिर rooted free floating, rooted submerge का एग्जांपल हो गया तुम्हारा वैलिसिनेरिया, जोस्टेरा, हाइड्रिला। रूटेड है लेकिन फ्री फ्लोटिंग है, आइकॉर्निया और पिस्टिया। रीड स्वैम्प, रूट अंदर है, स्वैम्पी कीचड़ वाला एरिया हो चुका है और डंडी जैसे पौधे हैं, टाइफा सैजिटेरिया में मिलता है। मार्श मेडो, मार्श मतलब घास, मार्शी मेडो मतलब ग्रासलैंड, तो एक बड़ा सा ग्रासी एरिया बन गया है साइप्रस। तो यहाँ पे ये हैं सारे सीरल कम्युनिटीज। साथ में स्क्रब, स्क्रब में स्मॉल हाइटेड ट्रीज आते हैं। And last is again climax is forest. Pioneer, seral plus climax, एक साथ इनको कहेंगे हाइड्रोसियर। तो entire sequence of community in hydrarch succession is hydrosere. Entire sequence of community in xerarch succession is xerosere. Doubt तुम्हारे मन में ये आता है कि जो हमारा यूट्रोफिकेशन वगैरह हम पढ़ेंगे वो कैसे अलग होगा। तो यहां पे हम क्या देख रहे हैं, सारा का सारा बायोडाइवर्सिटी का चेंज, ठीक है। तो यही चीजें दे रखी हैं एनसीईआरटी के अंदर। क्वेश्चंस देख सकते हैं क्या करके। Ecosystem क्या है, what is ecosystem? तो हमने कहा था बायोटिक प्लस एबायोटिक दोनों है, कम्युनिटी भी चाहिए और फिजिकल एनवायरनमेंट भी चाहिए। वर्टिकल डिस्ट्रीब्यूशन को हमने क्या नाम दिया था? स्ट्रैटिफिकेशन। प्राइमरी प्रोडक्टिविटी क्या थी?
Rate of conversion of light. Aquatic ecosystems में हमने कहा था पिरामिड ऑफ बायोमास इन्वर्टेड है। Annual net PP of whole biosphere is correct. किस प्रोसेस से वाटर सॉल्युबल न्यूट्रिएंट नीचे की तरफ जा रहे हैं? करेक्ट। एनर्जी फ्लो कैसा है? Always unidirectional. सेडिमेंट्री वाला पेयर चूज करना है, फॉस्फोरस एंड सल्फर। कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है? वार्म और मॉइस्ट एनवायरनमेंट डिकम्पोजिशन को फेवर करेंगे, लो टेम्परेचर एनारोबिसिस डिकम्पोज, तो यही सही है। वार्म और मॉइस्ट इनहिबिट नहीं करते, लो टेम्परेचर फेवर नहीं करता, लो टेम्परेचर या वार्म इनहिबिट नहीं करेगा। करेक्ट सेट चूज करना है। Important characteristic of all communities that their composition and structure constantly changes in response to environment. Yes, environment में चेंज आएगा तो इनमें भी चेंज मिलेगा। क्लाइमैक्स कम्युनिटी रिमेन्स स्टेबल जब तक एनवायरनमेंट रिमेन्स चेंज्ड। एनवायरनमेंट चेंज हो रहा है तो क्या क्लाइमैक्स कम्युनिटी स्टेबल रह पाएगी? नहीं रह पाएगी, तो false. All the sequence of community of the area is shear. Yes, तो 1 and 3 are correct. Match करो। पायनियर ऑन लिथोस्फेयर, लिथोस्फेयर मतलब लैंड, रॉक, तो ए का 1 लाइकन, एक में ही सही है। बी का 3 Ecological Succession का ecosystem डेवलपमेंट, क्लाइमैक्स कम्युनिटी में मीजोफाइट और पिरामिड्स एल्टन। ठीक है, तो ये था वन शॉट हमारा ecosystem चैप्टर का। सारी लाइंस हमने कवर कर ली हैं, कुछ भी इसमें डिफिकल्ट नहीं है। Line to line as it is question आता है। प्रोडक्टिविटी क्या है, डिकम्पोजिशन क्या है, डेफिनेशंस याद रखनी है, इसलिए एनसीईआरटी की लाइंस लिख के दी थी। सक्सेशन का बस मतलब है एक के बाद एक दूसरी चीज आती जाएगी, पुरानी चीज हटती चली जाएगी। ठीक है, तो ये था हमारा चैप्टर। मिलेंगे नेक्स्ट टाइम। Thank you.